हाय गाइस, मेरा नाम है sahil khanna और स्वागत है आपका इस सीरीज के अगले पार्ट के अंदर। आज हम बात करेंगे किस तरीके से आप फ्री के अंदर अपनी यूट्यूब वीडियोस बना सकते हैं। जीरो रुपीस सेटअप मैं आपको बताने वाला हूं बिना पैसों के। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपके साथ ब्लाइंड टेस्ट करना चाहूंगा। मैं आपको कुछ वीडियोस दिखाऊंगा, आप बताना कि उसमें से नंबर वन कौन सी है, नंबर टू कौन सी है, नंबर थ्री कौन सी है, नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर। वीडियो के एंड में मैं आपको रिजल्ट बताऊंगा कि कौन सी वीडियो मैंने किस कैमरे से शूट की है।
हाय गाइस, मेरा नाम है sahil khanna और वीडियो की क्वालिटी देखते हैं। हाय गाइस, मेरा नाम है sahil khanna और वीडियो की क्वालिटी देखते हैं। नाम है sahil khanna और वीडियो की क्वालिटी देखते हैं। हाय गाइस, मेरा नाम है sahil khanna और कैमरे की क्वालिटी टेस्ट करते हैं। हाय गाइस, मेरा नाम है sahil khanna और वीडियो की क्वालिटी टेस्ट करते हैं।
और हाँ, वीडियो में आगे जाने से पहले यार लाइक का टारगेट रखते हैं, कुछ 5000 लाइक्स करते हैं, 5000 लाइक्स पूरे करो तभी मजा आएगा, क्योंकि ये हम एक बहुत ही छोटी निश के ऊपर काम कर रहे हैं इन वीडियो सीरीज के अंदर। तो मैं चाहता हूं कि आप लाइक करोगे तो यूट्यूब के एल्गोरिदम भी इस वीडियोस को प्रमोट करेगी और ज्यादा लोगों तक पहुंच पाएंगे। मैं अपनी स्टार्टिंग की स्टोरी बताता हूं। आज मैं जो भी सेटअप के ऊपर रिकॉर्ड कर रहा हूं, इसकी स्टार्टिंग मैंने एक रुपए से भी नहीं करी थी और मैंने जितना भी कुछ लिया है ये सब कुछ मैंने यूट्यूब की कमाई से ही री इन्वेस्ट कर करके लिया है। सबसे पहले जब मैं अपनी वीडियोस बनाया करता था उस टाइम पे मेरे पास सैमसंग गैलेक्सी S4 हुआ करता था और मैं गैलेक्सी S4 से रिकॉर्ड किया करता था। स्टार्टिंग के अंदर पहले मैं फ्रंट कैमरे से करता था, मुझे बहुत दिक्कतें आती थी, प्लस फ्रंट कैमरे की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं होती, तो मैं बैक कैमरे से रिकॉर्ड करने लग गया। फिर मैंने बैक कैमरे से बहुत टाइम तक रिकॉर्ड किया है विदाउट माइक, विदाउट कुछ, बस ऐसे पकड़ के सिर्फ नॉर्मल रिकॉर्ड करता था। अगर आप मेरी स्टार्टिंग की वीडियोस देखते हो तो आपको पता लग जाएगा।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है sahil khanna, आप देख रहे हैं intellectual indies और एज प्रॉमिस मैं आपको जॉब लेने के तरीके बताऊंगा।
उसके बाद मैंने नोकिया लूमिया 1020 यूज किया, वो भी मैंने स्टार्टिंग के अंदर बिना माइक के यूज किया। बीच में मैंने एक नया जुगाड़ बनाया जहां पे मैंने क्या किया, नॉर्मल जो आपके हेडफोन्स होते हैं ना, उसके अंदर मैंने जो उसके कान होते हैं वो काट दिए और ऊपर वाला हेड रखा और वो लगा के मैं वीडियोस बनाया करता था। और मैंने बहुत टाइम उससे भी वीडियोस बनाई है। मैं वो भी आपको दिखा देता हूँ किस तरीके की वो वीडियोस होती थी।
इंजीनियरिंग कर ली तो बेटा जिंदगी झंड, जॉब नहीं लगेगी, ऐसी चीजें हम हमेशा से सुनते हुए आ रहे हैं। बहुत सारे जोक्स बनते हैं फेसबुक पे, हम देखते हैं भाई इंजीनियर्स, यूट्यूब पे ऐसी बहुत सारी वीडियोस आती है, बंदा जूस बेच रहा है या कुछ भी ऐसे काम कर रहा है क्योंकि उसकी जॉब नहीं लग पाई। तो क्या है असली सच्चाई एक इंजीनियर की?
उसके बाद मैंने LG G6 ले लिया। LG G6 के अंदर 4K recording की कैपेबिलिटी थी, तो मैं फोन से 4K record करता था और मैं अपने यूट्यूब पर डालता था कि मैं 4K quality डाल रहा हूं। ऑल्दो वो क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं होती थी 4K लायक, पर क्वालिटी अच्छी हुआ करती थी। कई बार मैं 4K record करके उसको फुल HD में भी अपलोड कर दिया करता था। बीच में मैंने अपना माइक सेटअप को चेंज करने का सोचा। मैंने क्या किया, मैंने एक USB mic ले लिया, सैमसंग गो माइक, और मैंने वो अपने लैपटॉप के आगे लगा के उससे भी रिकॉर्ड किया कई बार।
तो सबसे पहले बात करते हैं हम इंजीनियरिंग क्यों करते हैं। इंजीनियरिंग क्यों करते हैं भाई? आधे से ज़्यादा बंदे सिर्फ फैमिली प्रेशर के चक्कर में इंजीनियरिंग करते हैं, क्योंकि उसके चाचा के लड़के ने इंजीनियरिंग करी थी, क्योंकि उसके मामा के लड़के ने इंजीनियरिंग करी थी, क्योंकि उनकी फैमिली के अंदर कोई इंजीनियर नहीं है, या फिर उसके घर के प्रेशर आता है।
जो आपने अभी फुटेज देखी वो सैमसंग गो माइक की थी, उसके अंदर आप देखोगे थोड़ी सी गूंज आ रही थी, थोड़ी सी इको आ रही थी, तो मुझे उसके लिए अपना माइक थोड़ा पास रखना पड़ता था। बेसिकली वो वॉइस ओवर का माइक था और मैंने अपना जुगाड़ बना रखा था कि मैं किस तरीके से रिकॉर्ड करूंगा। अब मैं कहानी बताता हूं मैं करता क्या था। मेरे पास हमेशा से दो फोन रहते थे, तो मैं एक फोन सामने लगाता था, एक फोन के अंदर मैं अपना माइक लगाता था, जो भी जुगाड़ू माइक होता था वो लगा के मैं रिकॉर्ड किया करता था और इसी तरीके से मैं चल रहा था। कुछ टाइम के बाद मेरे को रियलाइजेशन आया कि भाई अब यूट्यूब से अच्छी खासी कमाई आ रही है, क्यों ना मैं इन्वेस्ट करके Camera ले लेता हूं। प्लस मैंने सोचा था कि मैं एक दूसरा चैनल शुरू करूंगा व्लॉगिंग वाला, और व्लॉगिंग के अंदर मुझे लो लाइट पे जाना पड़ेगा, लो लाइट फोन रिकॉर्ड अच्छा नहीं कर सकता। अभी मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपको रिकॉर्ड करना, क्या क्या नहीं करना, वो आगे बताऊंगा। तो मेरे को पता था कि फोन की कैपेबिलिटी नहीं है हर जगह पे ढंग से रिकॉर्ड करने की। ऑल दो मैंने जो अपनी सबसे पहली वीडियो डाली sahil khanna वाले चैनल के अंदर व्लॉग वाली, वो मैंने अपने फोन से ही रिकॉर्ड करी थी और वही जो मैं आपको जुगाड़ू माइक बता रहा हूं वही लगा के करी थी।
दिल्ली में इससे कुछ बेटर दिखा आपको?
वो है ही नहीं। करीम से तो बहुत ऊंचा है, करीम एक नाम नाम है। <laughs>
तो आज हम आए अशोक एंड अशोक के अंदर, मेरे हिसाब से नॉर्थ इंडिया का बेस्ट चिकन देते हैं।
ईमानदारी से अगर आप देखोगे सारी क्लिप्स को तो आपको नहीं लगेगा कि भाई जरूरत है यहाँ पे बंदे को Camera लेने की। मैंने फिर भी Camera लिया क्योंकि मैं कुछ सिनेमैटिक वीडियोस बनाना चाहता था, क्योंकि मुझे सिनेमैटिक की थोड़ी समझ थी। मैं अच्छी कंपनीज में काम कर चुका था, मैं मेरीटेक जैसी कंपनी में काम कर चुका था, तो मैंने अच्छा प्रोडक्शन का लेवल देखा था और मुझे नॉलेज थी इन चीजों की, तो मैं चाहता था यार उस टाइप का कंटेंट बनाऊं। तो फिर मैंने G seven X mark two लिया लुमिक्स कैनन का, तो मैंने उससे रिकॉर्ड किया अपने sahil khanna वाले व्लॉग्स, और साथ में intellectual indies भी मैंने उससे डालना शुरू किया।
आधी रात हो चुकी है और हम आए हैं बंगला साहिब पे। भीड़ पूरी है और जैसे आप देख सकते हैं एक छोटा बच्चा अपने पापा को सेवा करते हुए देख रहा है।
लॉजिकली मैं फुल एचडी के अंदर अपलोड किया करता था, पहले मैं फोर के में करता था फोन की क्वालिटी से, पर मैंने अपने व्लॉगिंग कैमरे से रिकॉर्ड करना शुरू किया तो क्वालिटी नेक्स्ट लेवल हो गई। पर यहाँ पे अगेन वही दिक्कत थी, इस कैमरे के अंदर माइक नहीं था, तो मुझे माइक का जुगाड़ कुछ ना कुछ करना पड़ता था। तो मैं अपना फोन लेता था, फोन के अंदर वही ऑडियो जैक लगा के कुछ काम चलाया करता था। फिर मेरे को पता लगा एक माइक आता है बोया करके कंपनी है, वो मैं लगा लेता हूं, और वो सस्ता था, मैंने इंटरनेट से लिया था, सात सौ आठ सौ रुपए का मुझे उस टाइम पे पड़ा था। मैंने वो लगाया और उससे यहां से ऑडियो रिकॉर्ड करता था और कैमरे से वीडियो रिकॉर्ड करता था। एडिटिंग के टाइम पे उसको सिंक कर लेता था। आगे हम एडिटिंग भी पढ़ेंगे तो मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से मैं सिंक किया करता था, क्या होता क्या नहीं होता था। इसी तरीके से थोड़ा पैसा और इकट्ठा हुआ तो फिर मैंने ये वाला Camera लिया और मैं इससे रिकॉर्ड करना शुरू किया। तो ये पूरी कहानी सुनाने का एक रीजन था आपको। एक तो पहले स्टार्टिंग के अंदर इन्वेस्ट मत करो बहुत ह्यूज, आप देखो आपके लिए बना है यूट्यूब या फिर नहीं बना। दूसरा, अगर आप अच्छी क्वालिटी रिकॉर्ड करना चाहते हो तो आप अच्छी रिकॉर्ड फोन से भी कर सकते हो जो करंटली आपके पास है। 90% फोन, मैं 90% कहूंगा जितने भी लोग देख रहे हैं सबके फोन के अंदर back camera full HD record कर सकता है। अगर आप ब्राइट लाइट के अंदर जाके रिकॉर्ड करोगे फुल एचडी तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली, आपको बहुत अच्छी क्वालिटी मिलेगी। माइक की थोड़ी सी दिक्कत रहेगी स्टार्टिंग के अंदर, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा जो मैंने गलती करी, माइक ले लेना स्टार्टिंग के अंदर, बोया शोया ले लेना, या फिर अभी बहुत सारे अलग अलग माइक्स आए हैं वो सारे हैं। आगे मैं अभी माइक बताऊंगा तो आपको क्वालिटी भी कंपेयर करके बताऊंगा कि जब आप माइक चेंज करते हो तो क्वालिटी किस तरीके से अपग्रेड होती है। अगर मैं अभी करंट की बात करके चलूं तो इस टाइम पे मेरे पैनासोनिक के जी एच फाइव से मैं अपनी वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं फोर के ट्वेंटी फोर एफ पी एस के अंदर, और आपको क्वालिटी बहुत ही अच्छी दिखाई दे रही होगी। ऑल्दो अभी भी मैंने अपने कैमरे की फुल पोटेंशियल अनलॉक नहीं कर रखी, क्योंकि मुझे लगता है कि उतनी की अब मेरे को जरूरत नहीं है, क्योंकि यूट्यूब उसको कंप्रेस कर ही देगा। पर मैं चाहूं तो मैं इसको और भी ज्यादा खींच सकता हूं अपने कैमरे को, पर इन सेटअप्स के लिए ज्यादा जरूरत नहीं पड़ती है। पर quality is more than sufficient. और ये अभी भी देखा जाए तो बहुत ही सस्ता कैमरा है फोर के के अंदर, जो बहुत ही अच्छी क्वालिटी देता है। अगर आप मेरे बाली व्लॉग देखोगे, गोवा व्लॉग देखोगे मेरा sahil khanna वाले चैनल के अंदर, वो सारे के सारे मैंने अपने कुछ छोटे सेटअप से रिकॉर्ड करी है। बेसिकली मैं फोन लेके गया था जब मैं बाली गया था, और मेरे पास एक है असूस का सिक्स जी और साथ में है मेरे पास आईफोन इलेवन, और मैं अपना एक GoPro लेके गया था अंडर वाटर शॉट्स के लिए। तो मेरा पूरा पूरा व्लॉग इन्हीं तीनों चीजें से बना है, सारे के सारे व्लॉग्स इसी से बने हैं। कहीं कहीं पे जहां पे मूविंग वाले टेक्स है वहां पे मैंने अपने GoPro यूज किया है, क्योंकि GoPro का स्टेबलाइजेशन अच्छा है, क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है। और आईफोन का back camera is very good, मजा आ जाता है। और फ्रंट कैमरा जब मुझे अपना शूट करना था तो मैंने वहां पे अपना असूस का सिक्स जी यूज किया है, क्योंकि उसका कैमरा घूम के आ जाता है और बैक वाला कैमरा ही फ्रंट में यूज हो सकता है। तो मैंने फोन से ही रिकॉर्ड किया है। फोन की क्वालिटी अगर आप देखोगे तो आपको पता नहीं लगेगा ये फोन से रिकॉर्ड किया हुआ है। हाँ, कैमरे से आपको थोड़ा सा ब्लर व्लर दिखता है बस। अब अगर आप स्टार्टिंग कर रहे हो और पैसा इन्वेस्ट नहीं करना चाहते तो मोर देन सफिशिएंट है। आपकी जेब में जो फोन पड़ा है ना, बहुत ही हैंडी चीज होती है। अब साइंस के ऊपर आते हैं। अभी तक मैंने आपको जो प्रवचन दिए ये सिर्फ कहानी थी कि मैंने किस तरीके से डेवलप किया। तो सबसे पहली बात आती है फोन कैमरे के रिकॉर्डिंग के ऊपर। सिंपल सी बात, जो आपके फोन है उसके अंदर जो रिकॉर्डिंग हो रही है वो एक सेंसर पे होती है। मैं टेक्निकल नहीं घुस रहा कि सेंसर क्या होता है क्या नहीं होता। आपके फोन का सेंसर बहुत छोटा होता है, उस छोटे के चक्कर में आपका फोन लो लाइट में अच्छे तरीके से परफॉर्म नहीं कर पाता। ठीक है, आपको बस ये याद रखना है कि आपका फोन लो लाइट में अच्छा काम नहीं करेगा, तो आपको ब्राइट लाइट चाहिए। ब्राइट लाइट आप चाहो तो इस तरीके की, जैसे मैंने अभी रिकॉर्ड कर रहा हूं, ये स्टूडियो लाइट्स है, मैंने लाइट्स लगा रखी है बड़ी बड़ी स्टूडियो लाइट से ऐसी आपको फील आ रही है कि भाई नेचुरल लाइट है। दूसरा ऑप्शन आप चाहो तो बाहर जाके भी शूट कर सकते हो, अपना नॉर्मल कैमरे से आपको बहुत ही अच्छी क्वालिटी मिल सकती है। मैं आपको दिखाता हूं, मैं अभी बाहर गया था और मैं शूट करके आया कुछ अपनी फुटेज फोन से। नॉर्मल मैंने माइक यूज किया, पार्क के अंदर गया, मैं आउटडोर गया और आउटडोर मैंने शूट किया है। उस टाइम पे ऑलमोस्ट सूरज ढलने की कदार पे आ रहा था और मैंने उस टाइम पे शूट किया है। ऑल्दो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आपको रिकॉर्ड करना है तो एकदम दोपहर में रिकॉर्ड मत करना जब बहुत तीखी धूप हो, वरना आपकी आंखें ऐसे ऐसे हो जाएगी, बहुत दिक्कतें आती है, वरना चश्मा लगा लेना इसके ऊपर। प्लस आपका कैमरे के अंदर एक बहुत बड़ी दिक्कत होती है, वो अगेन टेक्निकल चीज है, वो ये है कि वो ओवर एक्सपोज हो जाता है कई बार। अगर आप उसको नीचे भी करते हो तो आपके पास कोई ऑप्शन नहीं होता, उसके लिए इंडी फिल्टर्स आते हैं, आपको इंडी फिल्टर लेने पड़ेंगे। पर छोड़ दो, हम टेक्निकल में नहीं घुस रहे, इसके बारे में हम कभी बाद में बात करेंगे। किसी अगर आप डिमांड मांगोगे नीचे कमेंट के अंदर कि बताओ कि ये कैमरा टेक्निकल क्या होता है, रिकॉर्डिंग के अंदर लाइट वाइट क्या होते हैं, एक्सपोजर कैसे सेट किया जाता है, वो हम अलग से वीडियो में बताएंगे, क्योंकि यहाँ बताऊंगा तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, ऑल्दो ये फिर भी लंबी वीडियो होने वाली है।
ये मैं टेस्टिंग कर रहा हूँ, आउटडोर आया हुआ हूँ, इस टाइम शाम के छः बज रहे हैं, पार्क के अंदर हूँ मैं और मैं अपना फ्रंट कैमरे से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। मैं जान करके शाम को लेट आया हूँ क्योंकि मैं मान के चल रहा हूँ कि आपके पास शायद अच्छा कैमरा नहीं होगा। मेरा जो फ़ोन का कैमरा है वो थोड़ा सा अच्छा है, तो मुझे लगता है कि लो लाइट में मेरा कैमरा थोड़ा बेटर परफॉर्म कर सकता है। पर अभी के टाइम पे अगर आप नॉर्मल टाइम पे रिकॉर्ड करते हो, जैसे आप सुबह छः बजे रिकॉर्ड करते हो, जो आपको क्वालिटी मिलेगी वो इससे बेटर मिलने वाली है आपके कैमरे से।
तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा सुबह पाँच, साढ़े पाँच, छः बजे जब सूरज निकल रहा होता है उस टाइम पे शूट करो, परफेक्ट लाइट होती है उस टाइम पे, या फिर शाम को जब सूरज ढल रहा होता है उस टाइम पे रिकॉर्ड करो, परफेक्ट लाइट होती है। और बाहर जाके आउटडोर के अंदर रिकॉर्ड करो। कोई कह क्यों रहा है आपको greeen screen पर रिकॉर्ड करना है, मैं कर रहा हूं इसलिए greeen screen पर रिकॉर्ड करना है, क्यों करना है भाई? मैं यूज कर पा रहा हूं इस greeen screen का इफेक्टिवली, इसलिए मैं greeen screen यूज कर रहा हूं। पर अगर आप आउटडोर भी रिकॉर्ड करते हो, पीछे ग्रीनरी यूज करते हो, पार्क यूज करते हो, सुबह सुबह कोई बंदा भी नहीं है, शोर शराबा भी नहीं आ रहा, तो ऐसी क्वालिटी आपके फोन से निकलेगी, कैमरा भी फेल हो जाएगा उसके पीछे। मजाक नहीं कर रहा, एक बार ट्राई करके देखो, आप वीडियो बना के देखो, डाल के देखो, आपको कोई बता नहीं पाएगा ये कैमरे की क्वालिटी है या फिर नहीं है। फोन से रिकॉर्ड करने के लिए कुछ और एडिशनल टिप्स देना चाहूंगा। पहली चीज तो बैक कैमरे से रिकॉर्ड करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि आपका बैक कैमरे का सेंसर रिलेटिवली बड़ा होता है और बेटर पावरफुल होता है, तो आपकी उसकी जो क्वालिटी आएगी वो बेटर आएगी। अब ये मत बोलना कि भाई मेरा फ्रंट कैमरा भी फोर के रिकॉर्ड करता है, बैक भी करता है। फ्रंट को फोर के रिकॉर्ड करके देखना, बैक को करके देखना, दोनों को कंपेयर करके देखना, आपको फर्क दिखेगा। अगर आपकी आई ट्रेन होगी तो आप आराम से पकड़ लोगे कौन सी क्वालिटी क्या है। हो सकता है कि आपके आसपास हो और जब आप उसको यूट्यूब पे अपलोड करो तो मिक्स हो जाए, कोई फर्क ना पड़े, पर मेरा मानना है पर्सनली कि बैक कैमरे से रिकॉर्ड करो ज्यादा अच्छा है। फ्रंट कैमरे का यूज करते हो तो आप क्या करते हो, अपने आप को देखने लग जाते हो, इसके चक्कर में आप ऐसे भैंगे होकर बात करने लग जाते हो। आज हम बात करें क्योंकि आपकी नजर स्क्रीन के ऊपर होती है, ना कि आपकी कैमरे के ऊपर होती है, ना चाहते हुए भी। मैं आज भी ये गलती कर जाता हूं। और साथ में हाथ में पकड़ के कैमरे रिकॉर्ड नहीं करना है कि ऐसे पकड़ के। आज हम बात करेंगे इस चीज के बारे में, व्लॉगिंग कर रहे हो तो एक बार को कर सकते हो, पर मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि कोई स्टेशनरी जगह पर रखो और वहां से रिकॉर्ड करो अपना फोन। मेरे सिंपल सी बात, आजकल ट्राईपॉड्स आते हैं फोन वाले, सेल्फी स्टिक्स आती है, आप उसको यूज कर सकते हो। सेल्फी स्टिक को जमीन के अंदर गाड़ दो और वहां पे बैठ के रिकॉर्ड कर लो, प्रॉब्लम क्या है। मेरा एक स्टूडेंट था, उसने गमले के अंदर जुगाड़ बना रखा था सेल्फी स्टिक का, वो वहां से वीडियोस बनाता था। तो आउटडोर बनाओ और सेल्फी स्टिक एक खर्चा है, एक माइक खर्चा है आपका, बस, और कुछ लेने की जरूरत नहीं है। माइक अगर नहीं भी लेना चाहते तो आपके घर पे कोई हेडफोन पड़ा होगा, उसका आप यूज कर सकते हो, मोर देन सफिशिएंट है। और अगर आप सुबह सुबह जा रहे हो अर्ली मॉर्निंग, जहां पे कोई शोर शराबा नहीं है, तो आपको माइक की भी जरूरत नहीं है। अगली टिप क्या है, कैमरा एंगल। कैमरा एंगल क्या रखना है, कैमरा एंगल रखना है आपको आई साइड के बराबर। अभी मैं आपको डायरेक्टली कैमरे के अंदर देख रहा हूं, अगर मैं अपने आप को लंबा कर देता हूं तो मैं ऐसे नीचे देख के देख बात करूंगा आपसे, और मैं अगर नीचे से ऊपर देख रहा हूं तो मैं ऊपर देख के बात करूंगा।
लॉजिकली जो आपका कैमरा होना चाहिए वो आपकी आई लेवल के ऊपर होना चाहिए बस। तो आई लेवल के ऊपर कैमरा रखने की कोशिश करो, चाहे आप बैठ के बना रहे हो चाहे आप खड़े होकर बना रहे हो, पर कैमरा आई लेवल पर रखने की कोशिश करो। फ्रेमिंग के अंदर एक और चीज होती है कि आपको फ्रेम के अंदर कहां पे रहना है, सेंटर में रहना है, लेफ्ट में रहना है, राइट में रहना है। मेरा मानना है कि अगर मैं चीजों को एक्सप्लेन कर रहा हूं, आपको बता रहा हूं, कुछ भी कर रहा हूं, तो मैं अपने आप को सेंटर में रखने की कोशिश करता हूं। और अगर मैं कुछ चीज साइड में आपको दिखाना चाहता हूं तो मैं अपने आप को थर्ड एंगल पे ले जाता हूं। बेसिकली ये फोटोग्राफी का रूल है कि आप थर्ड एंगल पे ले जाओ। अगर मैं एक लाइन खींचता हूं तो उसके जो थर्ड पॉइंट आता है, जैसे फोटो में देख सकते हो, तो वहां पे हमको अपना मेन सब्जेक्ट रखना है। इसकी वजह से वीडियो अट्रैक्टिव लगती है। पर मुझे ऐसा लगता है फोटोज के लिए चीज अच्छी है, वीडियोस के लिए अगर आप कुछ सिनेमैटिक चीजें बना रहे हो उसके लिए चीज अच्छी है, पर अगर आप एजुकेशनल, जैसे मैं अभी वीडियो बना रहा हूं, इसके लिए लॉजिक काम नहीं करता है। अगर आप मूवी वूवी टाइप बना रहे हो, व्लॉग टाइप्स बना रहे हो, या फिर आप कोई कॉमिक्स किट बना रहे हो, उसके अंदर ही आपका थर्ड एंगल एक बार को काम कर सकता है। अब लाइट के ऊपर आते हैं। स्टार्टिंग के अंदर मैंने घर पे जो ट्यूब्स लगी हुई थी मैं उसी से रिकॉर्ड करता था, बस घर की ट्यूब ऑन कर लेता था, सामने कैमरा लगाता था और रिकॉर्ड कर लेता था। उसके बाद मेरे को थोड़ा सा लॉजिक समझ में आया कि यार अगर मैं थोड़ा सा लेट रिकॉर्ड करता हूँ, बेसिकली उस टाइम मैं चार बजे रिकॉर्ड करता था, सूरज भी नहीं निकला होता था। फिर मेरे को रियलाइज हुआ साढ़े पांच बजे के आसपास सूरज निकल जाता है। फिर मैं पर्दे खोल लेता था तो सामने से भी लाइट आती थी और ट्यूब की लाइट भी मिक्स होकर आती थी, तो क्वालिटी थोड़ी सी बेटर हो जाती थी। जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, फोन का सेंसर लो लाइट के ऊपर अच्छा नहीं है। ब्राइट लाइट के अंदर आप कंपेयर ही नहीं कर सकते कि फोन का कौन सा है, कैमरे का कौन सा है। एंड में जो स्टार्टिंग में ब्लाइंड टेस्ट किया था मैं आपको उसका रिजल्ट बताऊंगा, पर आप खुद शॉक हो जाओगे कि भाई फोन भी इतना कैपेबल है अगर अच्छी सफिशिएंट लाइट हो तो। फिर उसके बाद मैंने एक जुगाड़ू डब्बा बनाया जिसके अंदर मैंने अपना बल्ब लगाया, साइड में फॉइल पेपर्स लगाए, यूट्यूब पे वीडियोस देखी थोड़ी सी जहां पे मेरे को डीआईवाई सॉफ्ट बॉक्स बनाने के लिए जुगाड़ मिला। बेसिकली मैं चाहता था कि यूट्यूब के ऊपर एक रुपया नहीं लगाना, मुझे बस यूट्यूब से कमाना है, उसके बाद री इन्वेस्ट करना है। तो मैंने सॉफ्ट बॉक्स अपना बनाया, बहुत सारे हिट एंड ट्राई करे, गंदी गंदी वीडियोस भी बनाई। मैं आपको कुछ दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए मैंने बैड लाइट यूज की हुई है, एकदम अजीब सी लाइट लग रही है, ऐसा लग रहा है अंधेरा कायम रहे।
मैं कोई गुरु नहीं हूँ, मैं कोई साइंटिस्ट नहीं हूँ, मैं कोई रिसर्चर नहीं हूँ, मैं कोई बाबा नहीं हूँ।
तो बेसिकली मैंने लाइट लगा लगा के उल्टे सीधे एक्सपेरिमेंट कर करके समझाया कि किस तरीके से लाइट को इंप्रूव करते हैं। लाइट के टेक्निकल के ऊपर अगर आपको घुसना है तो वो जो हमारा पेड कोर्स आएगा उसमें मैं वीडियो प्रोडक्शन बताऊंगा कि किस तरीके से लाइट्स होती है, क्या क्या लाइट्स होती है, किस किस लाइट का क्या क्या एडवांटेज होता है, थ्री पॉइंट लाइट सिस्टम क्या होता है, क्या इंटेंसिटी रखनी चाहिए, हार्ड लाइट क्या होती है, सॉफ्ट लाइट क्या होती है, वो उसमें बात करेंगे। वो मैं अभी नहीं कर रहा क्योंकि मैं मान के चल रहा हूं कि अभी आपके पास पैसा नहीं है और आप फ्री में शुरू करना चाहते हो और अभी आप स्टार्टिंग के लेवल के हो। बेसिकली ये सीरीज उन लोगों के लिए है जो कि एक रुपया खर्च नहीं करना चाहते और एक कुछ बड़ा यूट्यूबर बनना चाहते हैं या बड़ा कंटेंट क्रिएटर बनना चाहते हैं। जब पैसा आ जाएगा तो आप वो कोर्स ले सकते हो और वहां पे आप प्रॉपर तरीके से वीडियो प्रोडक्शन सीख सकते हो। वहां पे मैं कैमरा भी सिखाऊंगा कि कैमरा क्या होता है, क्या शटर एंगल होता है, बस सब कुछ समझाऊंगा, वो टेक्निकल रहेगा। और वो कोर्स में ओवरऑल आपको business पॉइंट ऑफ व्यू से वो पूरा कोर्स रहने वाला। आजकल रिंग लाइट भी बहुत ज्यादा मार्केट के अंदर है, मैं आपको दिखाता हूँ। रिंग लाइट से मैंने शूट किया अभी, तो रिंग लाइट के अंदर क्या देखोगे आप, आंखों के अंदर एक गोला आता है। और रिंग लाइट का जो मेन लॉजिक था वो ये था कि भाई चेहरे के ऊपर इवनली लाइट पड़ेगी। बेसिकली ये मेकअप वालों ने शुरू किया था कि जब आप कहीं पे महंगे वाला मेकअप देखते हो ना, ब्राइडल वाला मेकअप टाइप्स होता है, तो उसके अंदर शीशों के आसपास लाइट लगा रखी होती है उन्होंने, तो वही वाला कंसेप्ट लेके आए वो, वही रिंग लाइट के ऊपर लेके आए और वहीं से वो कॉपी पेस्ट होके लोगों ने यूट्यूब पे शुरू कर दिया। अब सबके सब लोग रिंग लाइट यूज करते हैं। ऑल्दो मैं रिकमेंड करूंगा रिंग लाइट की उतनी शायद जरूरत नहीं पड़ती है।
तो जैसे अभी आप देख पा रहे हो कि मेरी आंखों के अंदर छल्ला आ रहा है, रिंग आ रहा है, तो यही है रिंग लाइट का फायदा कि आंखों के अंदर छल्ला दिखाई देता है। पर असली में लॉजिक क्या होता था रिंग लाइट का कि पूरे फेस पे इवनली लाइट पड़ती है, कहीं शेडोज क्रिएट नहीं होती है बस।
अब माइक के ऊपर आते हैं, मैं आपको माइक की क्वालिटी लाइव ही दिखाता हूं कि मैं किस तरीके से मैंने माइक की क्वालिटी को over the period time improve किया है।
जब कभी भी किसी चीज को लेने के लिए हम कैश मनी देते हैं तो हमको वो फील होता है, क्योंकि टच फैक्टर आता है वहां पर। Five thousand rupees in cash is a big thing.
आज हम कॉन्फिडेंस के बारे में बात करेंगे। आप किसी की बॉडी लैंग्वेज देख के कैसे पता लगा सकते हैं कि सामने वाला कॉन्फिडेंट है या नहीं है, और आप इमिटेट कर सकते हैं, मतलब आप चीटिंग। आपको देखना है सामने वाले को कि जब वो बोल रहा है उसके फेशियल एक्सप्रेशन में क्या फर्क आ रहा है, उसकी आंखें कैसी हो रही है, उसकी आंखें बाहर को निकल रही है, उसके लिप्स की क्या मूवमेंट हो रही है, उसके हाथ कैसे मूव।
फिर भाई मेरे पास आया ये वाला माइक, क्योंकि इसके अंदर मैंने बहुत टाइम से रुका हुआ था क्योंकि मुझे गाने गाने थे। मैंने कहा गाने गाने और सस्ता माइक चाहिए, यूट्यूब मुझे ज़्यादा अर्निंग तो देता नहीं, मुझे ज़्यादा पैसा खर्च नहीं करना। तो मैंने लिया ये वाला माइक। इसको मैं अपने फ़ोन इसके अंदर लगाता था और रिकॉर्डिंग शुरू करता था अपने फाइनल कट प्रो के अंदर।
बेसिकली निश marketing का मतलब ये हुआ, हम उन लोगों के साथ मार्केट कर रहे हैं, मतलब उन टारगेट ऑडियंस को अपना प्रोडक्ट बेचने की कोशिश कर रहे हैं।
रेस आई, सबको पता है भाई गंदी पिक्चर है, हर जगह पे रिव्यूज देख लो गंदे आ रहे हैं, पर वो इस साल की सबसे हाईएस्ट ग्रॉसर मूवी होने वाली है।
किसी को डेवलपमेंट पसंद थी, किसी को कुछ पसंद था, किसी को कुछ पसंद था। अब बहुत सारी अलग अलग चीज़ें अगर मैं सीख रहा हूँ और वो सबके साथ शेयर कर रहा हूँ तो वो सारी की सारी चीज़ें दिमाग के अंदर रिकॉल हो जाती है।
उनके हिसाब से एक अच्छी वैक्सीन वो है जो कि इफेक्टिव हो, अच्छे तरीके से वो ट्रांसपोर्ट हो सके, अच्छे तरीके से वो प्रिजर्व हो सके और वो लॉन्ग टर्म में।
बेसिकली जो बोया का माइक है, बोया के माइक में एक छोटी सी प्रॉब्लम है जो कि मुझे बाद में रियलाइज हुई। उसके अंदर सेल लगाने पड़ते हैं और थोड़े टाइम के बाद सेल खराब हो जाता है, वो बहुत दिक्कतें आती है मुझे। कई बार मैं रिकॉर्ड भी कर लेता था चेक करे बिना, बाद में पता लगता था साला सेल खराब थे, तो बहुत दिक्कतें आती थी। तो इसके चक्कर में मैंने अभी नया माइक लिया कोडेक का, थोड़ा सा महंगा है पर सेल नहीं लगाने पड़ते, बहुत सारी टेंशनें बच जाती है। ये सारी चीज़ें जो जो बता रहा हूँ डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है, अगर आप लेना चाहो तो मेरे एफिलिएट लिंक से ले सकते हो, आपको उतने का ही पड़ेगा, मुझे कुछ कमीशन मिल जाएगी उस पर। तो वीडियो से आपको समझ में तो आ ही गया होगा कि जैसे जैसे मैंने पैसा खर्च करता चला गया मेरी क्वालिटी बढ़ती चली गई। अभी करेंटली जो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं ये मेरा वायरलेस माइक है रोड का, और ये लिया मैंने सिर्फ इसलिए था क्योंकि मैं इवेंट्स में जाता था।
इवेंट में जब मैं जाता था तो मुझे वायरलेस कुछ सॉल्यूशन चाहिए था कि भाई मैं कैमरा दूर पड़ा है और मैं आराम आराम से घूम घूम के रिकॉर्ड कर सकूं, तो इसलिए मैंने ये रोड वाला माइक लिया था, इसलिए मैं रोड से रिकॉर्ड करता हूं बस, वरना मैं रोड की मेरे को जरूरत नहीं थी। मैं नॉर्मल जो मैं आपको बता रहा हूं बोया वोया उसी से काम चला सकता था। मैंने अपना एक पूरा एनएसए का इवेंट था, वो पूरा पूरा मैंने अपने बोया से ही रिकॉर्ड किया है।
काम है लोगों को एजुकेट करना आप ही सभी की तरह, और यहाँ पे हमारा एक टॉपिक रहेगा आपको एजुकेट करना कि आपको अपने business को या फिर स्कूल को कैसे ग्रो करना है। तो मैं पूरी marketing स्ट्रैटेजी आपसे शेयर करूंगा।
एक चीज जिसके लिए मेरे को बहुत ही ज्यादा मेहनत करनी पड़ी, बहुत ही ज्यादा एक्सपेरिमेंट करने पड़े, वो था इको को मारना और नॉइज को दबाना। नॉइज को दबाने का सीन तो यही है कि आपको ऐसी जगह पे रहना है जहां पे नॉइज ना हो। अभी जहां पे मैं करंटली रिकॉर्ड कर रहा हूं, मेरे ऑफिस के बाहर ही मेन रोड है, वहां बसें ट्रक व्रक बहुत सारे घूमते हैं, पर मैं यहाँ पे शोर नहीं आता। क्यों नहीं आता? क्योंकि मैंने नंबर ऑफ दीवार बना रखी है। यहाँ पे जिस रूम में मैं अभी बैठा हूं, यहाँ पे तीन वॉल्स के बाद में मैं आ रहा हूं, तो आवाज को तीन वॉल से पास होके जाना पड़ेगा। इस चक्कर में नॉइज थोड़ी सी कम हो जाती है, पर दिक्कत इको की रहती है, गूंज होती है। वो गूंज को मारने के लिए मैंने क्या जुगाड़ कर रखा है, मैंने ये जो पीछे greeen screen आप देख रहे हो, इस greeen screen के पीछे मैंने गद्दा रखा हुआ है। अभी जहां मेरी वीडियो है, वीडियो के सामने मैंने गद्दा रखा हुआ है, सामने दो सोफे रखे हुए हैं। बेसिकली जितना भी आप सामान रखोगे अपने रूम के अंदर, उतनी ज्यादा इको मरेगी। कंसेप्ट समझाता हूं, जब भी मैं बोलता हूं हेलो, तो ये मेरी आवाज जाती है हेलो, दीवार से टकराती है और वापसी आती है। तो एक कैमरे को एक तो मेरा इनपुट यहाँ का मिलता है, प्लस जो पीछे दीवार से टकरा के आता है वो भी मिलता है। साइड में आपस में दीवारें होती है, वहां से भी टकरा के आता है, और इसके चक्कर में मेरी आवाज थोड़ी बेकार सी हो जाती है। तो इको को मारने का तरीका क्या है, सामने जब आपकी दवा आवाज जा रही है तो आपको उसको वहीं मार देना है। मारने का तरीका, सामने गद्दा लगा दो। सबसे आसान तरीका, सामने पर्दा लगा दो, दीवार के ऊपर पर्दा लगा दो, एक रॉड लगाओ और उसके ऊपर पर्दा लगा दो, बस। अगर आप पर्दा लगा दोगे तो आपको इको नहीं सुनाई देगी, आपको बिल्कुल भी इको नहीं आएगी। एक और सस्ता जुगाड़ बता रहा हूं जो मैंने पहले किया था, मैंने अंडे की ट्रे लगाई थी दीवारों के ऊपर अपने रूम के अंदर। तो बेसिकली मैं अफोर्ड कर सकता था क्योंकि हमारे पास खाली स्पेयर रूम पड़ा था ऑफिस के अंदर, इसलिए मैंने अंडे की ट्रे लगाई। पर मैं आपको वो रिकमेंड नहीं करूंगा स्टार्टिंग के लिए कि आप स्टार्टिंग में अंडे की ट्रे लगा रहे हो, कि अंडे की ट्रे लगाओगे तो वो रूम खराब हो जाएगा। और अगर आपको पैसे खर्च करने हैं तो इक्विपमेंट्स आते हैं, वो फॉर्म टाइप की चीज आती है, आप उसको लगा लो, एकॉस्टिक शीट कहते हैं उसको, वो लगा लो, उसकी वजह से हो जाएगा। पर एकॉस्टिक शीट भी वही सेम काम कर रही है जो मेरे लिए गद्दे कर रहे हैं। और इनफैक्ट गद्दे सस्ते हैं, मेरे पास फ्री के पड़े हुए हैं, मैं बस लगा सकता हूँ। और साइंटिफिक समझोगे चीजों को तो कभी मार नहीं खाओगे।
अब देखो विदाउट माइक यूज कर रहा हूं मैं, ये नॉर्मल इंटरनल माइक है। अब मैं यहाँ पे कर रहा हूं तो आपको इको ज्यादा सुनाई दे रही होगी क्योंकि पीछे की साइड पे गेट है।
अगला पॉइंट है स्टेबलाइजेशन। अगर आपको मूव करना पड़ रहा है अपनी वीडियो के अंदर तो भाई आपको स्टेबलाइजर लेना चाहिए, मेरा पर्सनली मानना है। ऑल दो हमेशा कोशिश करो कि आपको ज्यादा मूव ना करना पड़े, क्योंकि अगर आप ज्यादा मूव करोगे तो आपका फोन में इतनी औकात नहीं है कि वो आपके चीजों को हैंडल कर ले। ठीक है, अपने फोन के अंदर स्टेबलाइजेशन को ऑन कर सकते हो। दो टाइप के स्टेबलाइजेशन है, एक EIS है, एक OIS है। टेक्निकल नहीं घुसूंगा कि EIS क्या होता है, कैसे काम करता है, पर अगर आप EIS करते हो तो आपकी वीडियो थोड़ी सी जूम हो जाती है।
और उसको आप एडिटिंग के टाइम पे भी EIS लगा सकते हो अगर आप चाहो तो। तो कोई फायदा नहीं है EIS का। अगर आपके फोन में OIS है तो वो बेटर कर सकता है, पर वो भगवान नहीं करेगा। इसके लिए मेरे पास GoPro है, GoPro का जो स्टेबलाइजेशन है उसका कोई कंपैरिजन ही नहीं है। पर GoPro की दिक्कत क्या है, वो कैमरा क्वालिटी उतनी अच्छी डिलीवर नहीं कर पाता लो लाइट के अंदर। सबसे आखिरी चीज है बैकग्राउंड। बैकग्राउंड क्या यूज करनी है, देखिए सिंपल सी बात, अभी मेरे कैमरे की क्वालिटी अच्छी है या फिर आपका फोन जो भी आप यूज कर रहे हो उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है और आप पैसा खर्च करना चाह रहे हो और आपके पास स्टूडियो लाइट्स है, तब आप greeen screen यूज करो, वरना मत करो, ठीक है। अगर आप greeen screen यूज कर रहे हो तो वीडियो प्रेजेंटेबल लगनी चाहिए, आपकी वीडियोस के अंदर डॉट डॉट वगैरह वगैरह नहीं आनी चाहिए। मेरी स्टार्टिंग की वीडियोस में आती थी क्योंकि मुझे उस चीज को समझने में टाइम लगा, तो मैंने गलती करी, तो मैं आपको लर्निंग दे रहा हूं कि greeen screen तब तक यूज मत करो जब तक आपके पास उस लेवल का सेटअप ना हो, ठीक है। अच्छा सेटअप होगा तब आप greeen screen यूज कर सकते हो। आप फोन से भी रिकॉर्ड के करके greeen screen यूज कर सकते हो। मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूँ।
हाय, मेरा नाम है sahil khanna और आप देख रहे हैं intellectual indies, और आज हम ट्रिवागो के business मॉडल के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले ट्रिवागो की वेबसाइट चेक करते हैं। सबसे पहले हमसे ये लोकेशन पूछ।
ये वीडियो मैंने greeen screen फोन से रिकॉर्ड करी है, ये फोन की क्वालिटी है मेरे, तो कोई दिक्कत नहीं है फोन से रिकॉर्ड करने में, फोन इज गुड, पर लाइट उस लेवल की होनी चाहिए। इस वीडियो के अंदर मैंने जुगाड़ू लाइट्स बहुत ज्यादा बना रखी थी। तो greeen screen. दूसरा, मैं तो कह रहा हूं कि पार्क में जाके रिकॉर्ड करो, अपने घर के अंदर एक वॉल ले सकते हो, उसके ऊपर रिकॉर्ड करो जहां पे आपसे सामने से लाइट आ रही हो। लाइट आनी जरूरी है नेचुरल। अगर आप आर्टिफिशियल लाइट के ऊपर जाओगे तो स्टार्टिंग में आपको बहुत सारी गलतियां होगी क्योंकि आपको लाइट की अंडरस्टैंडिंग करने में टाइम लगेगा। आप यूट्यूब पे वीडियोस देख सकते हो, बहुत सारे लोगों ने बना रखी है, पर वो चीज जब प्रैक्टिकली करने के लिए जाते हो ना, वो चीज काम नहीं आती, क्योंकि वो फिल्मोग्राफर्स होते हैं जो आपको सिखाते हैं। पर आपको अपने कंटेंट क्रिएशन के लिए लाइट को समझना है। आपको ये नहीं देखना कि ओहो ये इक्विपमेंट ये इक्विपमेंट, क्योंकि उनके इतने इक्विपमेंट्स है, आप सारे इक्विपमेंट नहीं ले सकते। आपको ये देखना है कि भाई मेरे लिए कम पैसों के अंदर मैं कैसे बढ़िया जुगाड़ कर सकता हूं। तो बेस्ट जुगाड़ है नेचुरल लाइट यूज करो, बेस्ट है। तो अगर नेचुरल लाइट यूज कर रहे हो तो कॉन्ट्रास्ट रखने की कोशिश करना। कॉन्ट्रास्ट का मतलब जैसे अगर आपने कुछ डार्क पहन रखा है तो पीछे कुछ लाइट टाइप का हो जो कि बैकग्राउंड को डिफरेंशिएट कर रहा हो। ये ना हो कि आपने व्हाइट पहन रखा है और पीछे भी आपने व्हाइट लगा दिया और आप एप्पल वाली वीडियो बना रहे हो कि ए, मैं ऐसा ऐसा हेवनली वीडियोस बना रहे हो। वो अच्छी लगती है, मैंने कई बार टेस्ट करके देखी है, पर लोगों की कमेंट आई कि हमको पसंद नहीं आया। ट्राई करने को कर सकते हो, पर मेरा पर्सनली मानना है कॉन्ट्रास्ट रखो वीडियो के अंदर तो अच्छा लगता है। और एक बहुत बड़ी टिप दूंगा, बैकग्राउंड में डिस्ट्रैक्शंस ना हो, वरना बहुत दिक्कतें आती है। मैंने एक गाना रिकॉर्ड किया था मेरा मन, तो मैं यहाँ पर नहीं दिखाऊंगा, मैं थोड़ा सा म्यूट करके दिखा देता हूँ आपको। ये मैंने अगेन फोन से ही रिकॉर्ड किया था, पर इसके अंदर आप देखोगे बैकग्राउंड में बहुत सारे डिस्ट्रैक्शन है। और मैंने फोन के लिए किया था क्योंकि मैं पैसा नहीं खर्च करना चाहता था, और मैंने रिकॉर्ड भी अपने वही यूएसबी वाले माइक से किया था, उतनी अच्छी क्वालिटी नहीं आई, पर इट्स गुड, मेरे हिसाब से सही था।
ये सारी वीडियोस जिसके बारे में जिक्र किया है, सारे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, जाके आप सारी वीडियोस को देख सकते हो। अब आते हैं हमारे रिजल्ट के ऊपर।
हाय गाइस, मेरा नाम है sahil khanna और वीडियो की क्वालिटी देखते हैं। हाय गाइस, मेरा नाम है sahil khanna और वीडियो की क्वालिटी देखते हैं। नाम है sahil khanna और वीडियो की क्वालिटी देखते हैं। हाय गाइस, मेरा नाम है sahil khanna और कैमरे की क्वालिटी टेस्ट करते हैं। हाय गाइस, मेरा नाम है sahil khanna और वीडियो की क्वालिटी टेस्ट करते हैं।
तो अब आप बताओ ईमानदारी से, क्या आप जेन्युइनली डिफरेंशिएट कर पाए थे? क्या आपको लगता था कि भाई इतना क्लोज हो सकता है? हाँ, कई लोगों ने शायद पकड़ लिया हो, जिन लोगों को कैमरा का थोड़ा सा पता है कि कैमरा ये करता है वो करता है, पर कई लोगों को फोन के कैमरे ज्यादा बेटर लगे होंगे कैमरे से। कई लोगों को लगा होगा डीएसएलआर इज बेकार, फोन से ही रिकॉर्ड करो अगर अच्छी लाइट है तो। और ऐसा है, अगर अच्छी लाइट से आप रिकॉर्ड करते हो तो कोई डिफरेंस नहीं दिखता, खासकर कि जब आप यूट्यूब पे अपलोड कर देते हो तो। तो चलिए इसी के साथ आज की वीडियो खत्म होती है। उम्मीद करता हूं मजा आया होगा और आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा कि भाई किस तरीके से मेरे को कम बजट के ऊपर वीडियोस बनानी है। तो आज का एक और असाइनमेंट मैं आपको दे रहा हूं कि अपना फोन निकालो, जाओ मजे से वीडियो शूट करो और फेसबुक वाले ग्रुप के ऊपर डालनी शुरू करो। मैंने देखा कि आज मेरे को वीडियोस आनी शुरू हो गई है, कई लोगों ने फेसबुक ग्रुप के अंदर डाली है और मैंने उनको कमेंट पे रिप्लाई भी किया है, तो आप भी डाल सकते हो। बता रहा हूं मैं, अपना यूट्यूब पे अपलोड करके प्रमोशनल लिंक मत डालना, डायरेक्टली फेसबुक ग्रुप के अंदर अपलोड करना। मैं आपको रिप्लाई करूंगा कि आप क्या-क्या इंप्रूव कर सकते हो, क्या-क्या आपको दिक्कतें हैं। तो इसी के साथ आज की वीडियो खत्म होती है। उम्मीद करता हूं मजा आया होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना। बाय, गुड नाइट, शबा खैर, खुदा हाफिज, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, जब भी आप वीडियो को देख रहे हैं।